Hello guys, welcome to my channel Nation Explore. तो चलिए जानते हैं आज के facts के बारे में। Fact number 10, winnie the Pooh नाम के इस कार्टून करेक्टर के बारे में तो आप जानते ही होंगे। दोस्तों, चाइना में इस कार्टून करेक्टर को बैन कर दिया गया है क्योंकि चाइना के लोग इसकी तुलना वहां के राष्ट्रपति शी जिनपिंग से करने लग गए थे और उनके ऊपर बहुत सारे मीम्स बनाने लगे थे। Fact number 9, Ireland की राजधानी डबलिन में एक मार्शेज नाम की लाइब्रेरी है जिसमें बहुत सी दुर्लभ किताबें रखी हुई हैं, लेकिन अठारहवीं शताब्दी में इन किताबों की बहुत ज्यादा चोरी होने लग गई थी। तो अब जो भी इंसान इन किताबों को पढ़ना चाहते हैं उन्हें इसे पढ़ने के लिए पिंजरे में बंद कर दिया जाता है। तो क्या आप भी इन किताबों को पढ़ना पसंद करेंगे? Fact number 8, Germany का हिल्गमिर्सेन दुनिया का इकलौता ऐसा शहर है जिसकी सड़कों और चौराहों का कोई नाम नहीं है। यहाँ किसी भी सामान की डिलीवरी करने और बाकी सेवाओं को आसान बनाने के लिए एक बार 2019 में शहरों की सड़कों और चौराहों के नाम रखने के पक्ष में वोटिंग भी कराई गई थी, लेकिन 60% वोटर ने इसके विरोध में वोट दे दिया था, जिसके कारण यहाँ सड़कों और चौराहों का आज भी कोई नाम नहीं है। Fact number 7, हर इंसान चाहता है कि वह अमर हो जाए, जो कि पॉसिबल नहीं है, पर turritopsis dohrnii नाम की ये jellyfish की एक ऐसी प्रजाति है जिसे अमर jellyfish भी कहते हैं और ये पृथ्वी पर मौजूद इकलौती ऐसी जीव है जो कि कभी नहीं मरती। कोई भी खतरा लगने पर यह jellyfish खुद को मार देती है, इसके बाद मरे हुए उस शरीर से फिर से जन्म ले लेती है। Fact number 6, अगर हमें बारिश के लिए भी टैक्स चुकाना पड़े तब आप इसे क्या कहेंगे? तो ऐसा ही अमेरिका के राज्य Maryland में देखने को मिलता है। वहां के लोगों को बारिश के लिए भी टैक्स चुकाना पड़ता है और बारिश जितनी ज्यादा होती है टैक्स भी उतना ही ज्यादा देना पड़ता है। आपको ये fact जानकर बहुत अजीब सा लगा होगा, पर ऐसा रियल में है दोस्तों। Fact number 5, अब जब बारिश की बात हो ही रही है तो एक fact और भी है बारिश को लेकर। बारिश के टाइम में पैदल चलने वालों के लिए एक प्रॉब्लम तो ये भी होती है कि कोई भी गाड़ी हमारे पास से इतनी तेज से निकलती है कि कपड़े गंदे हो जाते हैं। लेकिन ब्रिटिश कानून के अनुसार अगर गाड़ी चलाते समय आपकी गाड़ी से पानी के छींटे पैदल चल रहे यात्री को गंदा कर देते हैं तो आपको 5000 पाउंड यानी कि 5 लाख रुपए से भी ज्यादा का जुर्माना चुकाना पड़ सकता है। क्या ऐसा कानून इंडिया में भी होना चाहिए? आप इसके बारे में क्या सोचते हो? Fact number 4, चाय एक ऐसी चीज है जो छोटों से लेकर बड़ों तक सभी को पसंद होती है, पर क्या आपको पता है ब्रिटिश लोगों को चाय इतनी ज्यादा पसंद होती है कि वहां के आर्मी टैंक्स के अंदर भी चाय बनाने के लिए अलग से जगह दी जाती है। Fact number 3, आपने ये तो सुना ही होगा कि सांप के काटने से इंसान की मौत हो गई, पर क्या कभी आपने ये सुना है कि इंसान के काटने से सांप की मौत हो गई हो? 2012 में नेपाल में ऐसा ही एक किस्सा हुआ था। वहां के मोहम्मद सलोमुद्दीन नाम के किसान को कोबरा ने काट लिया था। बदले में किसान ने भी सांप को अपने दांत से इतनी बार काटा कि सांप की मौत हो गई, लेकिन उस किसान को कुछ भी नहीं हुआ। मतलब कि it's amazing. Fact number 2 से पहले दोस्तों, अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना और बेल आइकन को भी ऑल पर क्लिक करके ऑन कर लेना ताकि वीडियो अपलोड होते ही आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आप उसे सबसे पहले देख पाओ। स्पाइडरमैन मूवी तो आपने देखी ही होगी। आपको याद हो तो इस मूवी में पीटर पार्कर और उसकी आंटी का एड्रेस 20 इनग्राम स्ट्रीट दिखाया गया था। अगर आप इस एड्रेस पर जाओगे ना तो आपको वहां पर असल जिंदगी में भी यह एड्रेस देखने को मिलेगा। और दोस्तों fact ये है कि वहां सच में एक पीटर परिवार ही रहता है। What a coincidence.
Fact number 1, दुनिया का सबसे बड़ा बरगद का पेड़ भारत में ही है और यह कोलकाता में मौजूद है। ये पेड़ 250 साल से भी ज्यादा पुराना है और इतना ही नहीं, ये पेड़ 5 एकड़ जमीन में भी फैला हुआ है। इसीलिए इस पेड़ को the great banyan tree के नाम से भी जाना जाता है। अगर इसकी जड़ों की बात की जाए तो इस पेड़ में 2800 से भी ज्यादा जड़ें हैं और पेड़ की सुरक्षा करने के लिए 13 एक्सपर्ट का स्टाफ रखा हुआ है। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक और नीचे दिए हुए कमेंट बॉक्स में जरूर बताना कि वीडियो कैसा लगा और इसे अपने दोस्तों के साथ ज्यादा से ज्यादा शेयर करना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।